हेलो एवरीवन, देखो आज हम जो है आपका Land Grading, लैंड Capilibility and Earthwork इसके बारे में जो है स्टार्ट करते हैं पढ़ना, ठीक है। अब देखो आपका Land Grading आपका क्या होता है। देखो Land Grading ध्यान रखो ये थोड़ा लंबी वीडियो रहेगी, इसमें आपके तीन सेक्शन इंक्लूड है, Land Grading है, लैंड Capilibility और अर्थवर्क। वैसे तो मुझे इरिगेशन में कवर करना चाहिए था ग्रेडिंग को, लेकिन अब इसी में कवर कर रहे हैं क्योंकि ये आपका रहेगा। देखो Land Grading आपका जो है, अगर आपको ये लैंड है, अगर इसकी टोपोग्राफी जो है uneven, if we are having the uneven topography, so it's very difficult to provide the proper distribution of the water और द प्रॉपर इरिगेशन, ड्रेनेज प्रॉपर नहीं होता, तो this kind of the problem occurs, right. The erosion बहुत ज्यादा होगा। So we are having the improper topography, like यहाँ पे एलिवेशन बहुत ज्यादा है, यहाँ पे एलिवेशन कम है, तो we will smoothen the land. The land grading is nothing but it's smoothening land up to a planned grade, मतलब थोड़ा सा प्लान्ड ग्रेड आ जाए आपका, थोड़ी स्लोप चलेगी। If the having the uniform slope then it's fine, but if you having like यहाँ स्लोप है फिर यहाँ पे नहीं है, आपका बिल्कुल अंडुलेटेड लैंड हो, तो उसको हमें ठीक करने के लिए we are providing a smoothening kind of land. तो that's process is known as a land grading. तो smoothening of a land to make a plane surface, we will have to make a plane surface up to the some gentle slope. If we are having a some uniform gentle or slope, that is fine, right? But if we are having a non-uniform, like यहाँ पे आपकी स्लोप अलग है, फिर ये ऐसा लैंड है, फिर ऐसे करके, तो that is not fine. तो हमें यहाँ से इसको ऐसे लाना होता है, ठीक है। अब इसके एडवांटेजेस क्या होते हैं? If we are having a proper land, like हमारे पास अगर स्मूथ लैंड है और एक स्लोप यानी एक यूनिफॉर्म स्लोप पे लैंड है, या फिर बिल्कुल पैरेलल लैंड है, प्लेन ग्रेड जिसको बोलते हैं, तब इसमें क्या होगा, to control the flow of the water. अगर हमने यहाँ पे वाटर को अप्लाई करा तो हमारे जैसी स्लोप होगी वैसे ही वो फ्लो करेगा, मतलब वी आर नॉट हैविंग अ, मतलब डायरेक्शन चेंज नहीं होगी उसकी। तो we are controlling the flow of the water to reduce the erosion. Of course we are having the smooth land, then the erosion will be less. Better irrigation and the drainage, drainage बहुत अच्छा होगा। If we are having a control flow of the water, then we can provide the better irrigation and we can also remove the excess amount of the water very easily. तो drainage and the irrigation both will be very easy if we are having the control just only on the topography of the land. अगर हमारे पास ये स्मूथन लैंड है ना, तो इरिगेशन और ड्रेनेज दोनों ही अच्छे होंगे। Uniform distribution of the water, of course it's a uniform distribution. अब Land Grading तो ये हो गया, इसको जनरली हम तीन प्रोसेस इसमें होती हैं। सबसे पहले क्या है, अगर कोई गड्ढा है, सपोज करो बोरो पिट है, गली इरोजन है, ऐसे करके, तो उन गली इरोजन और बोरो पिट को हटाना, टू रिमूव दिस ऑब्स्ट्रक्शन। तो पहला आपका होता है रफ ग्रेडिंग। आप सबसे पहले रफ ग्रेडिंग करते हो, you will remove the like the large barrier such as a gully और the pits hole, remove the irregularities. The second one is a land levelling. The third one is a land smoothing. Land leveling and the land smoothing both are the same term. It's just a land smoothing में हम हम पहले लैंड स्मूथन करते हैं और लैंड, लैंड लेवल, लेवल करते हैं। Land smoothing is a final operation कि आप फिर से एक बार और कर लो तो सो, जो हमें प्लेन ग्रेड मिल जाए लास्ट में, it is a final operation. तो आपको क्लियर हो रहा हो क्या रहा है, सबसे पहले हम जो एक्स्ट्रा पिट होंगे बरो पिट उनको हटाएँगे, फिर आपको ये करेंगे। तो ये आपकी प्रोसेस होती है पूरी। अब इसमें आपका सबसे मेन होता है क्राइटेरिया, इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी पढ़ लेते हैं क्राइटेरिया। देखो कोई भी हमें लैंड लेवल करना है, सपोज दिस अनइवन टोपोग्राफी है, हमें यहाँ पे इरिगेशन देना है, so what we will depend Land Grading जो आप टेक्निक यूज करोगे, आप कैसे लैंड ग्रेड कर रहे हो, आप उस वो टेक्निक डिपेंड करती है कंडीशन पे, सॉइल की कंडीशन कैसी है, कि इसका सॉइल स्ट्रक्चर कैसा है, टेक्सचर कैसा है, ये शैलो सॉइल है, डीप सॉइल है, उसमें ऑर्गेनिक मैटर और मिनरल कैसे हैं, फिर लैंड स्लोप पे इसकी स्लोप कैसी है, अगर स्लोपी लैंड है कैसा है, फिर आपकी रेनफॉल करेक्टरिस्टिक कैसी है इस एरिया में, प्रेसिपिटेशन कितना है, इंटेंसिटी कितनी है, फ्रीक्वेंसी कितनी है, क्रॉपिंग पैटर्न कितना है, आप कौन सी लैंड पे कौन सा क्रॉप उगाना चाहते हो, because some crop requires a flatter land, some crop requires a steeper land. So what kind of crop you want to grow in a land, तो that will be a criteria for the land leveling. ये क्राइटेरिया है, कौन कौन से फैक्टर्स हैं लैंड लेवलिंग के। Irrigation method, which irrigation method you want to choose for the particular kind of the crop. जब फार्मर प्रेफरेंस, कभी भी क्या होता है फार्मर की प्रेफरेंस होती है कि हमें इस तरीके का लैंड चाहिए, अगर उनको ज्यादा, अगर आपको कम लाइक कम लैंड ग्रेड से, मतलब आपको ज्यादा स्मूथनिंग लैंड नहीं चाहिए तब भी काम चल रहा है, तब भी आप उसको करोगे। तो फार्मिंग प्रेफरेंस क्या है, ड्रेनेज कैसा चाहिए, इरिगेशन एंड ड्रेनेज सिस्टम कैसा रहेगा, कैसा आपको ओवरऑल सिस्टम प्रोवाइड करना है, जो हम सिस्टम आगे पढ़ेंगे सरफेस ड्रेनेज है, सब सरफेस ड्रेनेज है, तो these kind of factors which affect the Land Grading criteria. सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है लैंड लेवलिंग मेथड्स। इससे आईएफआई से पूछा जाता है कि लैंड लेवलिंग के मेथड्स कौन कौन से हैं। देखो हमारे पास चार मेथड अवेलेबल होते हैं, एक होता है प्लेन मेथड, एक आपका होता है प्रोफाइल मेथड, एक आपका होता है contour adjustment method, contour adjustment method, ठीक है, इसको हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहले सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं प्लेन ग्रिड को। देखो प्लेन ग्रिड है, अब देखो जरा ध्यान से देखना, आपका कोई लैंड है तो सबसे पहले क्या करो, आप उसमें ग्रिड में डिवाइड कर दो। ग्रिड का मतलब आप ऐसे वर्टिकल ये हॉरिजॉन्टल लाइन खींचो, this first of all you will have to divide the land into the grids. Plane method में हम प्लेन मेथड को डिस्कस कर रहे हैं। फर्स्ट मेथड आपने ऐसे डिवाइड कर लिया ग्रिड्स में, हाँ से डिवाइड कर लिया हमने ऐसे ग्रिड्स में। अब मुझे यहाँ पर दो चीजें चाहिए, you will have to the centroid आपका क्या होगा ग्रिड का। सपोज करो ये थोड़ा उठा हुआ है लैंड, ये ऊपर है, ये आपका जमीन में धंसा हुआ है, ये आपका लैंड मतलब अंडुलेटेड लैंड है, ये आपका ऊपर है और ये आपका ये है। तो आप ये निकालो कि इसका सेंट्रोइड कहां पे फॉल करेगा, उसकी location as well as height. What is the height of the centroid of the grid point, the second is the लोकेशन कहाँ है? लोकेशन मतलब कहाँ पर होगा इस डिस्टेंस में? लाइक यहाँ बीच पर होगा तो लोकेशन मतलब क्या हुआ? मिडिल पॉइंट हो गया यहाँ से लेकर यहाँ डिस्टेंस और इसका एलिवेशन क्या है? दो चीजें हमें चाहिए होती हैं, the location of the centroid of the grid and the height of the centroid of the grid. Height of the centroid of the grid कैसे निकालोगे? अब सभी ग्रिड का मान लो कि यहाँ पे एलिवेशन, इस ग्रिड का एक सेंट्रोइड एलिवेशन निकाल लो कि यहाँ पे इस ग्रिड का दो मीटर एलिवेशन है, ऊँचा है, ये वन मीटर नीचे है तो माइनस वन से दिखा दो, ये तीन मीटर ऊँचा है, ये माइनस फोर है। आप ऐसे करके हाइट ऑफ सेंट्रोइड निकाल लोगे, the summation of all the heights S C one, एक मिनट, हाँ एस सी जी निकालोगे, S C one plus S C two plus S C three and so on, सभी हाइट ऑफ सेंट्रोइड की divide by number of the points. It's very easy. आपने हाइट ऑफ निकाली, सेंट्रोइड कैसे निकालोगे? इसकी लोकेशन निकालो सेंट्रोइड का। जैसे रेक्टेंगुलर का तरीका क्या होता है, दो डायगोनल खींचो ऐसे करके, दो डायगोनल, अगर रेक्टेंगुलर शेप का लैब है, जहाँ डायगोनल कट करेंगे वो उसका सेंट्रोइड हो जाएगा। तो आपने लो-, लोकेशन यहाँ से निकाल ली, हाइट यहाँ से निकाल ली। अब, अब आपके पास हाइट है, सपोज करो इस सेंट्रोइड की हाइट दो मीटर आई है, तो मतलब आपको दो मीटर तक प्लान करना है। तो अगर कोई दो मीटर से ऊपर है, सपोज करो तीन मीटर है, तो उसे क्या करोगे, एक्स्ट्रा यहाँ पे लगा दोगे ये, भाई आपका ये हाइट जो है तीन मीटर तक जा रही है, सपोज करो हाइट ऑफ सेंट्रोइड दो मीटर तक है, आपको पता है इवन दो मीटर तक लाना है क्योंकि आपको इसी लेवल तक आपको लैंड लेकर आना है। तो अगर इससे ऊपर लैंड है तो क्या कर दोगे, कट कर दोगे, है ना, एक्स्ट्रा पोर्शन जो होगा, यानी एक मीटर ऊपर हटा दोगे इसको, ये अगर चार मीटर ऊपर है इसका दो मीटर हटा दोगे। अगर कोई यहाँ पे नीचे जा रहा है डेप्थ में तो उसको फिल कर दोगे। तो यहाँ पे आप कट एंड फिल करते हैं इंडिविजुअल ग्रिड को as compare to the centroid में। तो बहुत ही बेसिक मेथड था जो मैंने बताया। सबसे पहले सेंट्रोइड निकालना है, इसकी पोजीशन निकालनी है और इसका हाइट निकालना है। पोजीशन निकालने के हमारे मेथड होते हैं। अगर हमारे पास रेक्टेंगुलर टाइप का शेप है तो डायगोनल खींचा, ये आपको पोजीशन मिल जाएगी। ट्रायंगुलर टाइप की शेप है तो यहाँ से इसका ये खींचा जो इसको इक्वल पार्ट में वो करे, राइट। आपने ये कॉर्नर से लाइन खींचनी है जो सामने वाली लाइन को इक्वल पार्ट में डिवाइड कर दिया तो इनका सेंट्रोइड मिल जाएगा। तो आप लोकेशन ऑफ सेंट्रोइड जो है, अ, ट्रायंगुलर में ऐसे निकाल सकते हो, इसमें ऐसे निकाल सकते हो। इसको बोलते हैं मीडियन इंटरसेक्शन पॉइंट। मीडियन खींचते हो हर कॉर्नर पॉइंट से, तो जहाँ मीडियन जो इंटरसेक्ट करेगी वो आपका सेंट्रोइड हो जाएगा। तो दो सेंट्रोइड आपने निकाल लिए, फिर उसका एलिवेशन निकाल लो। आप समझ में आ रहा है? सपोज करो ये आपका लैंड है, ये आपका ग्रिड जो है दो मीटर डेप्थ पर है, ये माइनस वन मीटर मतलब वन मीटर नीचे है, दो मीटर ऊपर है। ऐसे करके आप हाइट ऑफ सेंट्रोइड सपोज करो एक मीटर आ गई, that is height of centroid, that is one metre. अब आपको जो है इसमें कट या फिल देना है। Each individual grid you will compare with the elevation of the centroid. तो आप कैसे कंपेयर करते हो? आप निकालते हो डिस्टेंस। देखो ये रहा कट या फिल, कट या फिल करोगे। Elevation of centroid point, elevation of centroid S C G minus जिस पॉइंट का आपको निकालना है, suppose height of the particular point, मैं दिखा रहा हूँ, अ, जो पॉइंट है वो उसको दो मीटर का है, तो ये आपकी हाइट ऑफ सेंट्रोइड वन है माइनस टू, मतलब इसमें माइनस वन करना पड़ेगा। माइनस शो करता है कट को, मतलब अब ये दो मीटर का है, राइट, और ये एक मीटर का है, तो आपको एक मीटर ऊपर का हटाना पड़ेगा।
ठीक है, एक मीटर का हटाना पड़ेगा, तो माइनस शो करेगा, आपको ये करना है। यही अगर ये, अगर आप कट सपोज करो 0.5 मीटर का होता सेकंड वाला, तो सेकंड वाला 0.5 मीटर का है ये, लेकिन हमें इसको एक मीटर तक लाना है तो कैसे होता, one minus zero point five, ये प्लस का आया था तो हमें फिल करना होता, मतलब ये जो कट करेंगे इसी मिट्टी को यहाँ पे फिल कर देंगे। तो इस तरीके से हमारे इवन लैंड मिल जाता है, मतलब कहीं से कट करके कहीं पे फिल कर रहे हैं, we are making a plane grade up to a height of a centroid, हम सेंट्रोइड की हाइट तक करते हैं। इस मेथड में जो कट का समेशन होगा और जो फिल का समेशन होगा वो सेम होगा, मतलब the sigma of the cut of all the grid point and the sigma of the fill will be same. तो आपको प्रोसेस समझ में आ गई, पहले सेंट्रोइड निकालो, एलिवेशन की हाइट निकालो, as compare to the elevation of the height you will, uh, calculate the cut of the fill of individual grid. ये ग्रिड बने हुए हैं, इंडिविजुअल ग्रिड को निकालोगे और वहां पे उसको कट और फिल दे दोगे, ठीक है। अब इसमें भी होता है आपका एक तो विदाउट स्लोप और विद स्लोप, ऐसा भी हो सकता है तो कट जब आपको स्लोप पे लगाना हो, एक तो ये प्लेन ग्रिड हो सकता है, एक आपका हो सकता है कि स्लोप ही लैंड हो, राइट। अगर आप यहाँ पे कट लगाओगे तो आपको कट भी आपको स्लोप पे लगाना होता है, तो उसकी इक्वेशन ये होती है स्लोप की, you will have to find out the, the plane of the better fit. जो आप सिर्फ आपको फॉर्मूला याद करना है, जस्ट आपको ज्यादा कुछ पढ़ना नहीं है। S equal to D H minus sigma D sigma H by N, this is formula, divide by sigma D square. Is very difficult to remember this formula, तो आप ये कर भी सकते हो, नहीं भी कर सकते हो। It's the distance of the reference और it's the elevation of the grid, right, S is the better slope. तो आप ये करना चाहते हो तो कर सकते हो, वरना इस पॉसिबल नहीं है। आपको क्या क्या याद करना है इस मेथड में, प्लेन मेथड में we are dividing the the, the land into the grid and we are, uh, calculating the cut and the fill at, at individual grid, and the cut and the fill are both are the same in this method. Elevation of the centroid का फॉर्मूला ये रहा, अगर पोजीशन ऑफ सेंट्रोइड निकालनी है तो वो ये रही, ठीक है। ये आपका मोस्ट यूज मेथड होता है और ये ट्रू प्लेन मेथड भी इसको बोलते हैं। नेक्स्ट पलते हैं प्रोफाइल मेथड। देखो इसमें क्या करते हैं, हम लैंड को इंडिविजुअल ग्रिड में डिवाइड कर रहे थे, यहाँ भी हम डिवाइड करेंगे। ये वर्टिकल लाइंस हैं, this, in vertical lines को नंबरिंग जल्दी देते हैं A B C D F, और ऊपर से भी देख सकते हो, नीचे से देते हैं A B C D E F. ये वर्टिकल लाइंस को 1 2 3 4 5 6, यहाँ पे क्या करेंगे हम एक, अब हम ग्रिड में काम ना करके एक लाइन पे काम कर रहे हैं, मतलब हम इस लाइन को जो है स्मूथ कर रहे हैं, फिर हम एक लाइन को स्मूथ कर रहे हैं। We are not working on a grid level, we are working on a line profile level. That's why it's known as a profile inspection, the plotting the profile of the grid lines. We are not, हम यहाँ पे ग्रिड लाइन की प्रोफाइल खींच रहे हैं। ये, ये आपका फ्लैट लैंड में बहुत प्रिफर्ड कराया जाता है, क्योंकि देखो जो आपका ये इसमें एरर बहुत ज्यादा होगी, इसमें ट्रायल एंड एरर मेथड, ये ट्रायल एंड एरर मेथड है, इसमें आपके एरर होने के चांसेस ज्यादा होगी because आप ग्रिड में काम ना करके पूरी प्रोफाइल में काम कर रहे हो, तो ये फ्लैट लैंड के लिए ही सूटेबल होता है। ट्रायल एंड एरर मेथड है। आप इसको जरा डीप में पढ़ना चाहते हो पढ़ सकते हो, इसको इतना ज्यादा पढ़ने की जरूरत है नहीं। The third one is the plane inspection method. देखो प्लेन इंस्पेक्शन, अभी तक हम क्या कर रहे थे, हमने प्लेन मेथड में क्या करा था, हमने इसका, हमें इसका एलिवेशन पता था, हमें इनका एलिवेशन पता, सबको पता है, इसका एलिवेशन पता है हमें। सपोज करो for an example we know the elevation of these points, हमें इसका एलिवेशन पता है, इसका एलिवेशन पता है, इसका एलिवेशन। फिर हमने हाइट ऑफ सेंट्रोइड का एलिवेशन निकाला था समेशन करके। लेकिन इंस्पेक्शन में क्या होता है, we will calculate the design elevation with the help of the experience worker. मतलब आपने इंस्पेक्शन करते ही आपके पास टोपोग्राफी इंफॉर्मेशन दी है, टोपोग्राफी कोई मैप था और आपके पास कोई एक्सपीरियंस लेबर था या एक्सपीरियंस पर्सन था। Based on that experience you will calculate the height of the elevation और डिजाइन एलिवेशन विदाउट एनी कैलकुलेशन। मतलब इसमें हम कोई कैलकुलेशन नहीं लगा रहे, लाइक इसमें तो हमने प्रॉपर कैलकुलेशन करी, हमने हर जाके, हर जगह जाके मेजर करा, राइट। कहाँ गया, एक मिनट, वन मिनट। हाँ, यहाँ पे तो हमने हर जगह जाके मेजर करा लैंड की एलिवेशन कि इस ग्रिड पे एलिवेशन कितना है, इस ग्रिड पे कितना है, इस ग्रिड पे कितना है। यहाँ पे हम based on the, uh, the experience of the worker हम उसको यूज कर रहे हैं। तो ये आपका फ्लैट स्लोप के लिए होता है, most suitable for the experience person because based on the topography you are calculating the design point grid point elevation. और ग्रिड पॉइंट एलिवेशन आपके पास पहले से है, मतलब आपने इस ग्रिड का एलिवेशन है, इस ग्रिड का एलिवेशन भी कैसे निकलता है, जनरली चार पॉइंट का हम सेंट वो ले लेते हैं एवरेज, इसमें डीप में मत जाओ बहुत ज्यादा, तो आपके पास ये इसका एलिवेशन है इसका, बट डिजाइन एलिवेशन जो है आप बेस्ड ऑन टोपोग्राफी निकाल रहे हो, फिर आप उसको कर रहे हो, तो इट्स अ सिग्मा और the cut और सिग्मा और फिल कभी भी सेम नहीं होंगे। क्यों? Will be generally will not be one. क्यों? क्योंकि आपका जो हाइट ऑफ सेंट्रोइड है इट्स, इट्स, इट, ये आपका यहाँ से नहीं निकला, क्योंकि proper mathematics you have not included, you have included a design with the help of the experience person. आपने बेस्ड ऑन द टोपोग्राफी, आपको बस लैंड है, आपने कहा अच्छा टोपोग्राफी इसकी ऐसी ऐसे स्लोप है, आपने दो तीन पैरामीटर कैलकुलेट करा और उसने कहा आपने डिजाइन एलिवेशन इतना होना चाहिए, तो इस तरीके से। तो इसमें सिग्मा और कट और फिल का रेशियो नहीं होगा सेम, ठीक है। नेक्स्ट कंटूर एडजस्टमेंट मेथड, जो आपका लाइन ग्रिडिंग में था ना, अब you are smoothening on the contour lines. आपने क्या करा, इस लैंड को कंटूर लाइंस में डिवाइड कर दिया और आप इस कंटूर लाइन को स्मूथन कर रहे हो। आप ग्रिड लेवल पे ना आके you are working on a contour lines, और ये स्टीप स्लोप के लिए होता है, it's very on the steep slope. तो ये आपका स्टीप स्लोप के लिए हो गया, ये आपका मॉडरेटली फ्लैट के लिए हो गया, और ये आपका फ्लैट के लिए हो गया, और ये आपका मोस्ट यूज मेथड हो गया। तो आपको चारों मेथड समझ में आ गया। प्लोन, प्लेन मैं आपको बता देता हूँ, प्लेन में आपको ग्रिड लेवल पे काम करना है, प्रोफाइल आपको ये सिंपल ये वाले लेवल प्रोफाइल पे, प्लेन इंस्पेक्शन आपको इसमें भी ग्रिड लेवल का काम कर रहे हो, but you are, you are making a use of the experience person and you are calculating the जो एलिवेशन जो है with the base of the topography. यहाँ पे टोपोग्राफी आपको याद रखना है, बट कंटूर एडजस्टमेंट यू आप कंटूर पे काम कर रहे हो, ये स्टीप स्लोप के लिए होता है, ठीक है। अगला वॉल्यूम ऑफ द अर्थवर्क कैसे निकालोगे? देखो वॉल्यूम ऑफ द अर्थवर्क निकालने के हमारे पास दो मेथड होते, तीन मेथड होते हैं। एंड एरिया मेथड जनरली, ये क्या हो रहा है आज आपका, एक तो एंड एरिया मेथड होता है, एक मिनट, हाँ, end area method, prismoidal method और द फोर पॉइंट मेथड। देखो अर्थवर्क आपका मैं जनरली समझा देता हूँ, अर्थवर्क आपका एक तो Land Grading में यूज होगा, एक आपका बहुत जगह अर्थवर्क यूज होता है, फार्म पॉन्ड बनाओगे। अर्थवर्क का मतलब है how much amount of the soil you will have to excavated. Earthwork कितना करना है भाई, गवर्नमेंट को कितना गड्ढा खोदना है, just how much amount of the volume of the earth you need for constructing any design. Like Land Grading में आप अर्थवर्क कर रहे हो, कट और फिल कर रहे हो, Land Grading में आपका अर्थवर्क आपका कट एंड फिल से रिलेटेड है, फार्म पॉन्ड में आपको मिट्टी खोदनी है उससे रिलेटेड है। So earthwork is use in the different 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 features, right. तो अगर आप जनरल देखोगे अर्थवर्क, अब देखो सपोज करो मैं फार्म पॉन्ड से आपको समझाता हूँ, आपको कोई तालाब बनाना, आपको यहाँ पे या आपने या आपको तालाब बनाना है ऐसे करके जी, आपने सोचा मैं रेक्टेंगुलर शेप का तालाब बनाऊँगा ऐसे, तो उसके लिए आपने ऐसे जो है मिट्टी डिग करी, आपने यहाँ मिट्टी डिग करी, यहाँ मिट्टी डिग करी, ऐसे करी, ये मिट्टी खोदी आपने ये, ठीक है। अब इस मिट्टी को खोदने के लिए हमें इसको वॉल्यूम निकालना होता है। अब ये हो सकता है ये ऐसे मिट्टी ना खोद करके ऐसा कोई सरफेस हो, ये ऐसे इंक्लाइंड हो, राइट, ये ऐसे भी हो सकता है, ये इंक्लाइंड हो ऐसे करके ये। तो अब अगर ये इंक्लाइंड है, मैं अब फिगर बना रहा हूँ बिल्कुल ऐसे ये, अब ये देखो, अब हमें इसका वॉल्यूम निकालना है, how much volume that you have dug, ठीक है। तो इसके मेथड आपके होते हैं, देखो ये आपको जमीन पर है, ये आपका बॉटम है और ये आपका ऊपर जा रहा है हवा में, आप समझ पा रहे हो, ये फिगर ऐसे है, ये ऊपर जा रहा है ना हवा में, ये ऊपर है, ये, ये ऐसे जो मैंने ये बनाई है ये ऐसे है, आपको थ्री डी में समझ पा रहे हो, तो ये टॉप पॉइंट है सारे। तो एक आपका होता है एंड एरिया मेथड, मैं बॉटम का एरिया निकालूं, मैं टॉप का एरिया निकालूं, ठीक है, इन दोनों का एवरेज ले लूं, तो बॉटम का टॉप का area A one plus A two by two और इनके बीच की डेप्थ जो है डी है, तो ये आपका होता है एंड एरिया मेथड, मतलब you are use, you are taking only two areas, तो ये आपका एंड एरिया मेथड हो गया। दूसरा आपका होता है प्रिज्मोइडल। प्रिज्मोइडल में क्या है, मिडिल का एरिया भी निकालते हो आप और ज्यादा एक्यूरेट करते हो, मतलब you are using the three areas, one bottom का एरिया, मिडिल का एरिया, मिडिल के एरिया को चार से मल्टीप्लाई करते हो, फिर आपका टॉप का area divide by six into D. ये इसमें ये जो ज्यादा मोर एक्यूरेट होता है because you are using a different, आपने तीन एरिया को कंसीडर करा। सपोज करो मैंने एक तो ये वाला एरिया ले लिया, ये वाला, क्योंकि इनका अर्थवर्क निकालना बहुत मुश्किल होता है। एक मैं मिडिल का एरिया निकाल लूँगा ये, और एक आपका टॉप का एरिया निकाल लूँगा ये। तो मैं तीनों टॉप का मैं एवरेज ही ले रहा हूँ, बेसिकली मिडिल के एरिया को मैंने फोर वेटेज दिया, इनको एक एक वेटेज दिया, तो ये मेरा टोटल एवरेज वॉल्यूम आ गया। अगर मैं इसको एवरेज को ऐसे रिप्लेस करता ए से और इसकी डेप्थ डी होती, तो ये formula is basically showing the mean average area. आपको समझ में आ रहा हो क्या रहा है? सपोज करो मुझे एरिया निकालना है किसी भी फिगर का, इसका जो वेरी हो रही है डायमेंशन में, इट्स नॉट अ कांस्टेंट। अगर कांस्टेंट आ रहा होता तो क्रॉस सेक्शन एरिया इंटू डेप्थ हो जाती, पर ये वेरी हो रही है, इसकी क्रॉस सेक्शन जो है वेरी हो रही है, तो that's why we are considering either the end area method कि इसका एरिया निकालो, इसका एरिया निकालो, इन दोनों का एवरेज कर दो, A one plus A two by two, तो ये मीन एरिया आपको कुछ आएगा, that is A M, दो एरिया में। यहाँ पे मीन एरिया निकालना है तो आपका फर्स्ट वाले का वेटेज वन है, सेकंड वाले का वेटेज, थर्ड वाले को फोर वेटेज दे दो, मिडिल में आपका मोर एक्यूरेट मिल रहा है, तो ये मीन एरिया आएगा इंटू डी। ये आपका होता है एंड एरिया मेथड, ये आपका प्रिज्मोइडल होता है। किसमें होता है? प्रिज्मोइडल। तो ये आप फार्म पॉन्ड में भी लिख सकते हो हर जगह। तो आपका एंड एरिया मेथड यही दिखा रहा है, the V is A one plus A two by two, the L is the distance between the two end profiles. अगर आपने ये एक प्रोफाइल ले रखी है और मैं आपको अब यहाँ पे विजुलाइज करना कि ए वन ए टू क्या है। ये आपका ए वन है, ये आपका ए टू है, that is your L, that is your L, ये आपका एल है। प्रिज्मोइडल में क्या है, आपको इसी शेप का एरिया निकालना था, इसी शेप का। व्हाट यू हैव डन, आपने इसको छह, आपको ना उसमें एक तो ये ए वन ले लिया, ये ए टू ले लिया, एक बीच का मिडिल एरिया भी लिया आपने। ये आपने कहा मैं अपना मीन एरिया निकालूंगा A one plus four A M plus A two divide by six. क्यों डिवाइड बाई छह हो रहा है, इसको वेटेज वन है, इसको वेटेज फोर है, इसको डिवाइड बाई वन है। और लेंथ क्या है, length is again between the first and the last profile. ये ध्यान रखना, एल यहाँ भी फर्स्ट एंड लास्ट के थी, यहाँ भी एल फर्स्ट और लास्ट के बीच में, जिसको डेप्थ भी बोलते हैं पौंड में, लिख लो अभी, डेप्थ भी बोलते हैं। एक आपका ग्रेडिंग में जो मेन होता है फोर पॉइंट मेथड। अब देखो यहाँ पे सपोज करो ये लैंड ग्रिड है कोई भी, डेट इज your land, आपने इसको ग्रिड में डिवाइड करा। अब देखो ये, अब हम एक ग्रिड की एनालिसिस करते हैं, इस ग्रिड के चार पॉइंट है, इसको बोला जाता है फोर पॉइंट मेथड। मतलब we are using, we are calculating the cut and the fill. अब हम क्या करेंगे, हम इस फोर पॉइंट मेथड का यूज करेंगे। किसका, फोर पॉइंट मेथड। हमें टोटल पे अर्थवर्क निकालना है कि how much amount of the earth, आपको कितनी कट करनी है, कितनी फिल करनी है, क्योंकि कट और फिल ही हमारा अर्थवर्क है Land Grading में। कितना आप कट लगा रहे हो, कितना आप फिल कर रहे हो, यही आपका अर्थ वो है। अब यहाँ पे हम फोर मेथड यूज कर रहे हैं, तो वॉल्यूम ऑफ कट आपका क्या होता है, जो आप ग्रिड लोगे सबसे पहले स्क्वायर ग्रिड होना चाहिए। The L is the distance between these two, आपके जो भी ग्रिड लिया चार पॉइंट का, तो ये आपका स्क्वायर ग्रिड रहेगा। इसका फॉर्मूला आपका होता है L square by four sigma C का square divide by sigma C plus sigma F. What is the sigma C? The sigma C is the amount of the total cut of all the four grid point. आपको समझ में आया? आपने एक ग्रिड बनाया तो पहले ग्रिड वन की एनालिसिस करोगे। ग्रिड वन में क्या करोगे, टोटल कट निकालोगे sigma C. Total cut will be cut, आप यहाँ पे निकालो, कट यहाँ पे निकालो, कट यहाँ पे, कट यहाँ पे, जितना भी कट आ रहा है सबका समेशन कर दिया। एज ए सिग्मा फिल, जितना फिल यहाँ पे आ रहा है, जितना फिल यहाँ पे आ रहा है, जितना फिल यहाँ पे आ रहा है, उसका समेशन कर दिया। फिर आपने यहाँ पे बीसी निकाला। एल क्या है, इधर distance between the grid point जो आपने टेकन करी है, ठीक है। तो आपको यहां से ये फॉर्मूला मिलता है वॉल्यूम ऑफ द कट। ऐसे आप हर ग्रिड के लिए निकालोगे, फिर आप सभी ग्रिड का समेशन निकालोगे तो सभी ग्रिड की वॉल्यूम ऑफ कट, सभी ग्रिड का वॉल्यूम ऑफ द फिल। फिर यहां से आपको टोटल अर्थवर्क मिलेगा, total volume of the cut और total volume of the fill. आपको समझ में आ रहा है? मतलब we are making the use of the four points, that why known as the four point. तभी देखो ये एल स्क्वायर बाई फोर है। और सिग्मा सी भी क्या है, हर ग्रिड के आप ग्रिड में चार पॉइंट होते हैं, तो आप ग्रिड बेसिस एनालिसिस कर रहे हो, चार पॉइंट पे आप निकाल रहे हो कितना आपका कट होगा, कितना फिल होगा। इस पॉइंट का आपका एलिवेशन पता होगा तो कट और फिल तो निकाल लोगे। हाइट ऑफ सेंट्रोइड्स मैंने बताया था, कट और फिल आपका क्या होता है, height of centroid minus height of the given point. Suppose करो मुझे इसका निकालना है, दो मीटर पर है, तीन मीटर पर, चार है, पांच में, सेंट्रोइड मेरा दो पर आ गया, तो दो माइनस दो, यहाँ पे तो कुछ कट लगाना ही है, इसके बराबर है, क्योंकि हमें सबको सेंट्रोइड के बराबर लाना होता है। सपोज करो इसका तीन आया, एक मिनट, ये क्या हो रहा है, ठीक है, सपोज करो ये हाइट ऑफ सेंट्रोइड आपका दो है, इसकी तीन है, मतलब ये ज्यादा है, तो आपको माइनस वन मतलब कट लगाना पड़ेगा एक का यहाँ पर, तो आपके पास कट मिल जाएँगे, तो आप इस तरीके के फॉर्मूले को आपको याद करना पड़ेगा। तो ये फॉर्मूला आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है, दोनों के दोनों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला। तो सिग्मा कट आपका निकलता है V C L square by four sigma C square divide by sigma C plus sigma F. ऐसी वॉल्यूम ऑफ फिल निकालना है, again it's L square by four sigma F square divide by sigma C plus sigma F, ये रहा। ठीक है, नेक्स्ट पढ़ते हैं। फिर आपका आता है other method of the earth. अगर आप सिविल इंजीनियरिंग में जाओगे तो और मेथड यूज करते हैं, मैं पढ़ना नहीं, अगर आप नाम देखना चाहते हो वहाँ पे लिख देना पेपर में, जस्ट आपके आंसर को और अट्रैक्टिव बनाएगा वो section method, average method, division by square method, contour method, पर इसको पढ़ना पढ़ने की जरूरत नहीं है। रिकमेंडेड कट फिल रेशियो पूछा जाता है कि आपको कौन सी सॉइल के लिए आपको कौन सा कट फिल रेशियो डालना है, कट फिल रेशियो ये ध्यान रखो, if you see the cut fill ratio अलग अलग रिसर्च पेपर में अलग अलग था। मैंने ये जो करा था एक बुक से ले रखा है, कोर्स टेक्सचर जो का सॉइल जो है वो 1.1 से लेके 1.2 तक होता है, जो मीडियम टेक्सचर सॉइल है वो 1.2 से 1.3 तक होता है, फाइन टेक्सचर सॉइल है 1.3 से 1.4 तक होता है, ऑर्गेनिक सॉइल का 1.7 से 2 रेशियो वन है। But again if you see एक, एक रिसर्च पेपर में ऐसा लिखा था कोर्स ग्रेड का 1.15 टू 1.25, मीडियम का 1.4 टू 1.6, तो फाइन का ऐसा लिखा था। तो आप देख लो कैसे वेरिएशन हो रहा है, आप ये खुद से भी देख सकते हो, रिसर्च पेपर कोई देख लेना, क्योंकि ये जनरल बुक्स में तो था नहीं, रिसर्च पेपर में ही आपको मिलेगा ये। ठीक है, तो आप कोई भी लिखो तो आप मेंशन कर सकते हो कि it has been taken from the one research paper and it may vary according to the different land condition, क्योंकि ये वेरिएशन होगा इसमें। आप बोलते हैं इंडिया का भी रिसर्च पेपर पढ़ रहे हो या फॉरेन का पढ़ रहे हो तो अलग अलग चीजें वहाँ पे होंगी, पर जनरली it's a more authenticate, या फिर ये भी बोल सकते हो, ये भी जो भी आप लिखना चाहते हो पेपर में। अब equipment for the land grading, देखो इक्विपमेंट क्या होंगे, जो भी आपको अब ये लैंड है, यहाँ पे, यहाँ पे गड्ढा है, ये ऊपर उठा हुआ है, गड्ढा है, ऐसे करिए, अब इसको स्मूदन करना है तो हम आपका क्या यूज करते हैं, आपके जो स्मूथनिंग मशीन होती है इसमें ऐसा कुछ है नहीं, बुलडोजर यूज करोगे, बुलडोजर इज वेरी मतलब oftenly use for the land grading. Tractor drone scraper होते हैं, स्क्रैपर क्या होते हैं, मिट्टी को काट देते हैं, ऊपर की मिट्टी जो होती है, तो ये स्क्रैपर यूज करे जाते हैं। इस स्क्रैपर में भी लेवलर ब्लेड्स होते हैं, व्हील्ड स्क्रैपर होते हैं, क्लोरल ट्रैक्टर, क्लोरल ट्रैक्टर क्या होता है, या अगर आपका ट्रैक्टर है तो यहीं पे आपकी ये चैन बिछी होती है, ये चैन अब देख रहे हो ट्रैक्टर में ये तो चलता है ना बिल्कुल जैसे वो युद्ध के वो नहीं होते थे लड़ने वाले, वैसे चलता है वो, तो ये आपकी क्रोलर ट्रैक्टर होता है इस तरीके का। लेवलर्स यूज करते हैं लेवल करने के लिए। वुडन फ्लोट आपके आते हैं, वुडन फ्लोट कुछ ऐसा होता है, ये आपका ये पहिया लगा है, ये वुडन फ्लोट है ऐसे करके, और ये ट्रैक्टर से अटैच है, ये एनिमल ड्रोन है, ट्रैक्टर ड्रोन बोलो तो ये वुडन फ्लोट है, ये ऐसे करके बिल्कुल लेवल कर देगा ये लैंड को, ये वुडन का बना हुआ है। बक स्क्रैपर होता है स्क्रैप करने के लिए, एनिमल ड्रोन स्क्रैपर होते हैं। एंड देखो तो याद करना बहुत मुश्किल है इनको, एक तो बुलडोजर याद करो, स्क्रैपर याद करो, लेवलर्स याद करो। अब स्क्रैपर में लिख देना animal drone tractor drone, leveller में लिख देना एनिमल ड्रोन ट्रैक्टर ड्रोन, फिर आपका क्लोरल ट्रैक्टर आ जाएगा। ये जैसे एक लेवलर ये दिखा रखा है, ये आपका लेवलर है बेसिकली, ये बोर्ड होता है, इसके ये आपका हैंडल होता है और ये चैन होती है। तो इस तरीके से लेवल करता है, इस तरह किसी के चैन के साथ किसी भी जोड़ दो इसको, बहुत बेसिक चीजें हैं इसमें, ऐसा कुछ है नहीं। तो आपको मशीन्स के बस नाम याद करने हैं।
नेक्स्ट पढ़ो। अब पढ़ते हैं आपका land capability assessment. Land grading आपका खत्म हो गया, now we will use the land capability. देखो लैंड कैपेबिलिटी क्या होता है, सपोज करो मेरे पास ये लैंड है, एक ये भी लैंड है, एक ये भी लैंड है। अब मुझे किस लैंड पे क्रॉप कल्टीवेशन करना है, लाइक आपको खेती किस लैंड पे करनी है, in which land you will perform the cultivation, तो उसके यूज के हिसाब से, देख रहे हो लैंड यूज कल्टीवेशन, उसके यूज के हिसाब से हम लैंड को आठ कैटेगरी में डिसाइड करते हैं। First land capability one, second, third, fourth. इनको सब क्लास बोला जाता है। वैसे क्लास तो दो ही होती हैं, आइदर या तो आप उसको कल्टीवेशन के लिए यूज करोगे या फिर कल्टीवेशन के लिए यूज नहीं करोगे। कल्टीवेशन मतलब मान लो कि मतलब ठीक ठाक लैंड है, स्लोप कम है, ग्रीन पास्चर है, तो आप कल्टीवेशन कर दोगे, लेकिन बहुत ही स्लोपी लैंड आ गया ऐसे करके जहाँ खेती हो ही नहीं सकती, तो उसको हम नॉन कल्टीवेशन में क्लासीफाई कर देंगे। तो generally it's a classification of the land on the basis of the cultivated crops, कि कहाँ पे कल्टीवेटेड क्रॉप उगाई जाएगी, एंड the pastures. Pasture मतलब कहीं पे देखो खेती के लिए कर सकते हो, कहीं आप फॉरेस्ट्री के लिए कर सकते हो, तो इन दोनों का ही मेन यूज करा जाता है। Either you will use land for the government, अगर आप देखोगे from a government point of view, either you, you, you will use for the cultivation of the crop और either you will, you will use for the forestry, wildlife management, pasture, ये सब इसके लिए। तो गवर्नमेंट ने दो क्लासीफाई कर रखा है सर, एक तो कल्टीवेशन, एक नॉन कल्टीवेशन। कल्टीवेशन में आपकी चार क्लासेस होती हैं, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ। ये आपकी चारों की चारों कल्टीवेशन के लिए डिक्रीजिंग ऑर्डर में, मतलब यहाँ पे इजीली कल्टीवेशन है, यहाँ पे उससे कम होगा, यहाँ पे उससे कम होगा, यहाँ पे इससे कम होगा, यहाँ पे तो कल्टीवेशन होगा ही नहीं। फिफ्थ में कल्टीवेशन हो ही नहीं सकता, नॉन कल्टीवेशन, ये भी सिक्स में भी कल्टीवेशन नहीं हो सकता, सेवेंथ में भी कल्टीवेशन नहीं हो सकता, एट्थ में भी। ये आपकी फॉरेस्ट्री, वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट के लिए होती है। तो यही ये दिखा रखा है। तो first, second, third, fourth, fifth, six, seventh, eighth. The first से फोर्थ जो होती है वहां पे तो कल्टीवेशन पॉसिबल है, फोर्थ से एट्थ में not suitable for the cultivation, यहाँ पे कल्टीवेशन नहीं होगा। अब इसकी आपको चीजें याद करनी है, क्या याद करना है सबसे पहले कि यहाँ पे देखो वेरी इंटेंसिव कल्टीवेशन, आप बहुत ज्यादा कल्टीवेशन यहाँ पे कर सकते हो, यहाँ पे इंटेंसिव कल्टीवेशन, ठीक ठाक कल्टीवेशन कर सकते हो, यहाँ पे मॉडरेट, यहाँ पे कल्टीवेशन है, मॉडरेट टाइप कल्टीवेशन कर सकते हो, यहाँ पे थोड़ा कम कल्टीवेशन होगा, थोड़ी कम क्रॉप उगाई, उगाई जा सकती है। कल्टीवेशन मीन्स द खेती, लिमिटेड कल्टीवेशन, ठीक है। यहाँ पर अब कल्टीवेशन तो यहाँ पे कर ही नहीं सकते, तो यहाँ पे हम करते हैं ग्रेजिंग, लाइक अगर, अगर हमें चरवाना है या वाइल्ड फॉरेस्ट के लिए यूज करना है, ट्रीज वगैरह के लिए, तो इंटेंसिव ग्रेजिंग करो, बहुत ज्यादा ग्रेजिंग करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे मॉडरेट ग्रेजिंग, देख रहे हो आप कैसे डिक्रीज हो रहा है ये। फिर आपका लिमिटेड ग्रेजिंग होगी यहाँ पे, और फॉरेस्ट्री, ये वाला आपका ग्रेजिंग और फॉरेस्ट्री दोनों के लिए यूज होता है। और लास्ट वाले में सिर्फ वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट कर सकते हो, ये लैंड तो बिल्कुल ही खराब लैंड होते हैं। अब देखो इनकी स्लोप, अब देखो ये आप कल्टीवेशन के लिए क्रॉप वगैरह उगा, उगा सकते हो तो अच्छा लैंड होगा, ये अच्छा होता है, ये उससे बेकार होता है थोड़ा सा, ये अच्छा होता है, फिर भी ऊपर के चार बिल्कुल ठीक होते हैं, यहाँ पे खेती वगैरह करी जा सकती है, in which you can perform the crop, you can grow the crop.
इनकी स्लोप याद करनी पड़ेगी आपको। इस वेरी आपको बिल्कुल स्लोप बिल्कुल एग्जैक्ट पता होना चाहिए। जीरो से वन इसकी होती है, एक से तीन इसकी, तीन से पांच इसकी, पांच से दस इसकी। अब कैसे याद करोगे? देखो एक से दस तक हमें लाना है स्टार्टिंग के चारों में, तो ये एक जोड़ा, फिर दो जोड़ा, फिर दो जोड़ा, फिर पांच जोड़ा, तो ऐसे अब याद तो करना पड़ेगा। उसके बाद की स्लोप देख रहे हो कितनी बढ़ रही है, इसलिए यहाँ पे खेती नहीं हो पाती। ये पंद्रह से पच्चीस परसेंट जाता है बिल्कुल। अगला फिर ये पच्चीस से तैंतीस परसेंट, फिर तैंतीस से पचास, लेस देन पचास। अब इसे कैसे याद करोगे? याद करो पंद्रह से स्टार्ट होके पचास से खत्म हो रहा है, तो दस दस जोड़ते हो पंद्रह से पच्चीस, फिर पच्चीस से पैंतीस से लिख दोगे तो पेपर में कोई प्रॉब्लम नहीं है। लास्ट से पचास से खत्म हो रहा है तो पैंतीस से पचास भी कर दोगे तो प्रॉब्लम नहीं होगी इतनी, क्योंकि आपको पता है यहाँ पे पंद्रह से स्टार्ट होकर पचास से खत्म करना है, तो, तो जोड़ दो पच्चीस, पैंतीस, पैंतीस से पचास। अगर आपको एग्जैक्ट करना है तो उसको तैंतीस बना देना लास्ट में, पर एग्जैक्ट होना याद रहेगा इतना, ठीक है। अब इसका कलर भी होता है, कलर जनरली ये ग्रीनरी का होता है, ग्रीन यहाँ पे रिड्यूस होगा क्योंकि आप कल्टीवेशन के लिए यूज कर रहे हो। फिर यहाँ पे जो है येलो और ये ब्राउनिश कलर इंक्रीज होते हैं। एग्जैक्ट कलर याद करना तो ये रहा, ये ग्रीन कलर का होता है। आप लैंड होगा ना समझ जाओगे, ग्रीन कलर का लैंड है तो गवर्नमेंट बता देगी ये तो आपका भाई आराम से खेती होगी, इसमें कल्टीवेशन बहुत अच्छा होगा। फिर येलो कलर का लैंड है, यहाँ पे इंटेंसिव कल्टीवेशन हो सकता है, इसकी स्लोप ये होगी। फिर रेड या पिंक कलर का होता है, फिर ब्लू, तो जी why R B, फिर डार्क ग्रीन का होता है, फिर ऑरेंज, रेड और पर्पल। अगर आप याद करना चाहते हो कर सकते हो, it's up to you whether you want to remember और नॉट। अब ये बता रखा है, ये बहुत मेन है, वही बता रखा है first second third fourth fifth six seven eight. अब यहाँ पे कल्टीवेशन है, ग्रीन कलर का होता है, मैंने स्लोप ऑलरेडी बता दी। अब देखो ये वेरी गुड लैंड होता है, यहाँ पे आपका वेरी गुड लैंड है, सब चीजें यहाँ पे बहुत अच्छी है, सॉइल बहुत अच्छी है, ड्रेनेज बहुत अच्छा होगा, इरिगेशन बहुत अच्छा होगा, ऑल क्रॉप्स पॉसिबल है यहाँ पे उगाना। प्रैक्टिसेस अगर देखो गवर्नमेंट बोलती है अगर आपको इसको खेती के लिए आपको if you want to use for the cultivation तो what kind of the practice you need for the each type of the class, आपको कौन से टाइप के लिए कौन सी क्लास चाहिए, ये आपका आईएफएस में आ भी रखा है। लाइक यहाँ पे आपको बहुत ही बेसिक प्रैक्टिस चाहिए, लाइक एग्रोनॉमिकल प्रैक्टिस जो होती है, अगर आप इसको खेती योग्य, क्योंकि ऑलरेडी ये खेती बहुत अच्छी होती है इसमें, already it is very good for the cultivation, तो you need very small practice, हमें बहुत ही कम प्रैक्टिस चाहिए होती है। लाइक सिंपल मैन्योर क्रॉप कर दिया, फर्टिलाइजर कर दिया, क्रॉप रोटेशन कर दिया, बस। सेकंड वाला आपका कल्टीवेशन लैंड होता है, ये भी, ये आपका वेरी गुड लैंड था, ये आपका गुड लैंड है। यहाँ पे मॉडरेट प्रैक्टिस करते हो, लाइक आप टेरेसिंग कर दो, strip cropping, stubble mulching, green manure, you will use these kind of the practices for make the land for the cultivated land. Again the third one आपका होता है, ये आपका होता है कल्टीवेशन, ये भी आपका होता है, इससे मॉडरेटली गुड, ये वेरी गुड था, ये गुड लैंड था, ये मॉडरेटली गुड लैंड था, इसमें थोड़ी स्लोप आ जाती है तीन से पांच परसेंट की। अब इसमें आप थोड़ी इंजीनियरिंग मेथड देना स्टार्ट करते हो, यहाँ पे बंडिंग, टेरेसिंग, बेंच टेरेसिंग वगैरह स्टार्ट कर दोगे। आप समझ रहे हो, यहाँ पे तो आपका एग्रोनॉमिकल मेथड था, यहाँ पे आपने agronomical method plus stubble mulching वगैरह दे दिया, यहाँ पे आपने इंजीनियरिंग मेथड दी है कि आप बंडिंग टेरेसिंग देनी पड़ेगी, थोड़ी स्लोप बढ़ रही है। यहाँ पे आपकी स्लोप ज्यादा होती है तो आप इंजीनियरिंग मेथड में स्पिलवे वगैरह भी इंक्लूड करते हो, मतलब बंडिंग टेरेसिंग तो है, now you will include the, क्योंकि गली वगैरह बन जाती है तो गली रोशन के लिए जो स्पिलवे वगैरह होते हैं वो बनाते हो, तो ये आपकी प्रैक्टिसेस हो गई जो आप यूज करोगे। फिर आपका फिफ्थ वाला है, इसमें क्या आपका ये डार्क ग्रीन कलर का है, नॉन कल्टीवेशन। अब देखो ये सब नॉन कल्टीवेशन के हैं, इसकी पंद्रह से पच्चीस परसेंट स्लोप है नोट कल्टीवेशन यहाँ पे पास्चर हे क्रॉप वगैरह उगा सकते हो, जो भी आपकी पास्चर क्रॉप होती है ग्रेजिंग वगैरह के लिए। हाँ सिक्स में आपकी हॉर्टिकल्चर क्रॉप उगती है। देखो फिफ्थ और सिक्स जो होते हैं आपके पेरेनियल वेजिटेशन के लिए होते हैं। पेरेनियल मतलब कि आपके हर समय वेजिटेशन रहेंगी। ग्रेजिंग के लिए आप यूज़ कर सकते हो इनके लिए, ग्रेजिंग के लिए। लेकिन सिक्स वाले में हॉर्टिकल्चर क्रॉप मैंगो वगैरह उगती हैं। सेवन में ये भी नॉन, देखो सब नॉन कल्टीवेशन है तो ये फॉरेस्ट्री के लिए यूज़ हो गया, ये आपको हॉर्टिकल्चर क्रॉप के लिए हो गया, ये भी फॉरेस्ट्री वाइल्ड लाइफ के लिए, ये आपका कोई ग्रेजिंग वगैरह नहीं होती, सिर्फ़ वाइल्ड लाइफ के लिए यूज़ होता है। तो इस तरीके से आपकी लैंड की कैपेबिलिटी है, ये प्रैक्टिस हो गई। तो ये एग्रोनॉमिकल है, ये भी एग्रोनॉमिकल है, या बंडिंग टेरेसिंग आ जाएगी, या स्पिलवे आ जाएगा। Next improving the land capability. अगर आपसे पूछे कि लैंड कैपेबिलिटी आपको क्या क्या इंप्रूव करनी है, एक तो आपको ये बनाना है फ़र्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, यहाँ पे आप ये प्रैक्टिस लिखो जो आप इंप्रूव कर रहे हो, ये आपकी इंप्रूविंग प्रैक्टिस थी, लाइक बंडिंग दे रहे हो, टेरेसिंग दे रहे हो, इसका आपकी कैपेबिलिटी इंप्रूव ही हो रही है। लेकिन चार मेथड जनरली होते हैं लैंड कैपेबिलिटी को इंप्रूव करने के। एक तो इरोजन कंट्रोल करके, ड्रेनेज, इरिगेशन और फ़ार्मिंग। मतलब Land Grading जो हमने अभी हमने पढ़ा था, Land Grading लैंड फ़ार्मिंग करके हम आपको लैंड कैपेबिलिटी, क्योंकि आपके पास कोई लैंड है, अनइवन लैंड है, उसको स्मूथन कर दिया तो उससे आपके अच्छा बन जाएगा। अगर मैंने वहाँ पे इरोजन कंट्रोल करा है, जो मैंने इरोजन की प्रैक्टिसेस बताई थी अभी, यहाँ पर बंडिंग कर दी, टेरेसिंग कर दी, तो इससे भी आपकी जो है लैंड आपका कल्टिवेशन बढ़ेगा, इरीगेशन हो रही है। जब भी अपना आंसर लिखो तो आप ये तो टेबल बनाओ ही बनाओ, साथ में ये चार चीज ज़रूर लिखना कि आप इरोजन कंट्रोल कर रहे हो, अगर आप इरीगेशन देते हो लैंड में तो भी उसकी कैपेबिलिटी इंक्रीज होगी, अगर आप प्रॉपर ड्रेनेज देते हो लैंड में तभी तो इरीगेशन ड्रेनेज पर it's very difficult to remember these kind of very difficult. आपको लग रहा है अभी, लेकिन लास्ट में याद कुछ नहीं रहता, लास्ट में तो कुछ याद ही नहीं रहेगा क्या पढ़ा था सर क्या था। तो थोड़ा थोड़ा अगर आपने समय रखा तो आपको समझ में आ जाएगा कि आप इस लैंड को इंप्रूव करना है, अगर मैं ड्रेनेज दे रहा हूँ, अच्छा इरीगेशन दे रहा हूँ, मैं Land Grading अच्छी कर रहा हूँ, मैं बंडिंग टेरेसिंग लगा रहा हूँ, एग्रोनॉमिकल प्रैक्टिस, क्रॉप रोटेशन, तो समझ में आ जाएगा कि जो भी मेजर है सारे लिख सकते हैं यहाँ पर। ठीक है। अच्छा, कुछ पैरामीटर की टेबल होती है, वो याद करना बहुत मुश्किल है, परमिएबिलिटी, टेक्सचर, अगर आप करना चाहते हो तो आर सुरेश है, पेज नंबर एट थर्टी सेवन पर है। लाइक परमिएबिलिटी में आपकी क्लास होती है वेरी स्मॉल स्मॉल, मुझे नहीं लगता कि वो याद करके जाना चाहिए और वो फायदा भी नहीं है। देखो कभी भी सब क्लास पूछ लेता कि ई का मतलब क्या होता है। अगर मैंने किसी भी लैंड को ई से दिखा रखा है, यहाँ की यहाँ वहाँ पे इरोजन की प्रॉब्लम है, आपको डब्ल्यू से दिखा रखा है यहाँ पे वाटर लॉगिंग की प्रॉब्लम है, आपने एस से दिखा रखा है वहाँ पे सोइल की प्रॉब्लम है, वहाँ की सोइल खराब है, सी का दिखा रखा है वहाँ पे क्लाइमेट की प्रॉब्लम है, एफ़ से दिखा रखा है वहाँ पे फर्टिलिटी की प्रॉब्लम है, एम से दिखा रखा है वहाँ पे मॉइस्चर की प्रॉब्लम है, एन से दिखा रखा है सोइल सैलिनिटी की प्रॉब्लम है, टी से दिखा रखा है टोपोग्राफी की प्रॉब्लम है। मतलब ये आपको थोड़ा याद करके आने है, क्योंकि कभी भी क्या होता है गवर्नमेंट ये आ सकता है कि सब क्लास ई का मतलब क्या है, define sub class E, sub class W, तो ई का मतलब होता है erosion problem, water logging problem. तो अब लिख दो वहाँ पे इरोजन की प्रॉब्लम, फिर जो मर्जी लिखो वहाँ पर, पता होना चाहिए थोड़ा सा। अब ये आपका खत्म हो गया लैंड कैपेबिलिटी क्लासिफिकेशन, क्योंकि इसमें तीन चीजें पढ़ रहे हैं। अब हम पढ़ेंगे आपका अर्थन डैम। देखो अर्थन डैम क्या होता है, आपका डैम क्या होता है बेसिकली, ये आपका डैम है।
डैम इज कंस्ट्रक्टेड, आपका ये डैम है, हम ये डैम बनाते हैं वाटर को पीछे स्टोर करने के लिए। We are storing the water behind the dam so that we can make the big water body behind, right. हमने इसको वाटर बॉडी को डैम बनाया तो इसके पीछे जो है वाटर स्टोर हो जाएगा ये dam. So it just act as a barrier for storing the excess amount of the water behind. हम इसके पीछे स्टोर करते हैं, इसको अप स्ट्रीम बोलते हैं, जो इसके पीछे वाला है, और जो आगे वाला है उसको डाउन स्ट्रीम बोलते हैं। So it is defined as a obstruction of the barrier to retain the water behind और for making the water body, है ना। इसको ऐसे दिखाता है, ये आपका डैम है। अगर मैं इसको पीछे को दिखाऊं, ये इसके पीछे है, इसका ये वाटर लेवल दिखाते हैं, ये आपका वाटर जो है इसके पीछे स्टोर हो रहा है। यहाँ पे अब ये क्या हो रहा है, इसके पीछे वाला हिस्सा है, राइट। यहाँ पे वाटर है, इसको बोलते हैं अप स्ट्रीम। यहाँ पे बोला जाता है डाउन स्ट्रीम, इसके नी-, ये इसका आगे वाला हिस्सा है, इसको बोला जाता है top width of the dam. ये top width of the dam होती है, ये आपकी bottom width of the dam होती है। ये आपका होता है height of the water behind the dam. ये होता है फ्री बोर्ड। फ्री बोर्ड क्या होता है, अर्थन डैम की टॉप विथ से इसके बीच की डिस्टेंस आपकी फ्री बोर्ड होती है, ये आपका फ्री बोर्ड होता है। तो इस आपके थोड़े बेसिक कंस्ट्रक्शन होती है। यहाँ से आपकी ये सीपेज लाइन होती है। सीपेज क्या होता है, जो आपका मूवमेंट होता है, राइट, सीपेज, ये आपका सीपेज होता है वाटर का, ठीक है। अच्छा, अब अर्थन डैम क्या होते हैं, देखो डैम आपके बहुत सारे मटेरियल के बने होते हैं, कंक्रीट का बना सकते हो इसका। अर्थन डैम होते हैं the dam which is constructed based only of the soil, जो मिट्टी के बने होंगे सिर्फ। क्यों? अगर आपके देखो, अगर आपकी ये फाउंडेशन है जिसके ऊपर आपको डैम बनाना है, अगर इस फाउंडेशन की स्ट्रेंथ बहुत कम है, if the foundation is having the poor strength, तो क्या होगा, अगर आपने कंक्रीट का डैम बनाया ना तो ये, ये फाउंडेशन ही फेलियर हो जाएगा, इसकी स्ट्रेंथ बहुत कम है। तो फाउंडेशन की स्ट्रेंथ कम होने के कारण हम यहाँ पे सॉइल का डैम बनाते हैं जिसका लोड बहुत ज्यादा नहीं होता। आपको समझ में आ रहा है? तो made of the soil due to the poor strength of the foundation, foundation की स्ट्रेंथ बहुत कम है इसलिए हम सॉइल का बने होते हैं। And the the dam which is make of the soil is known as a earthen dam. अब देखो ये आपका डैम है, इसके पीछे आपका वाटर स्टोर हो रहा है, तो जो भी आपकी वाटर जो है फोर्स लगा रहा होता है, the, the force exerted by the water it will be the, uh, uh, bear by the, the shear strength of the particle. आपकी जो भी ये शेयर स्ट्रेंथ होगा डैम में, तो जो भी आपकी फोर्स एनालिसिस करें तो force will be balance by the shear strength of the particles. अब डैम के अगर मैं टाइप देखूँ तो अर्थन डैम समझ में आ गया। Earthen dam is a dam which is used to retain the water on the upstream side and made of the soil, जो मिट्टी का बना होता है और वाटर को अपस्ट्रीम साइड पे स्टोर करता है बस। ये आपके दो टाइप के होते हैं, हाइड्रोलिक डैम। देखो डैम आपके कितने टाइप के हैं, एक अर्थन डैम है, कॉन्क्रीट है, स्टील का डैम होता है, बहुत सारे मटेरियल के बने होते हैं। अर्थन डैम आपके टू टाइप के होते हैं, एक आपका बना होता है हाइड्रोलिक डैम और एक आपका रॉकफिल डैम। ये क्लासीफाई है मेथड होता है कंस्ट्रक्शन के हिसाब से कि आप कंस्ट्रक्शन कैसे कर रहे हो, हाइड्रोलिक और रॉकफिल। रॉकफिल आपका तीन का होता है, होमोजेनियस, जोन और डायफ्राम। अब इसको पढ़ते हैं। देखो हाइड्रोलिक डैम क्या है आपका, आपका हाइड्रोलिक डैम क्या है, materials are excavated, constructed, transported by the hydraulic machines. इसमें क्या होता है, देखो ये आपको डैम बनाना है, ठीक है, इसमें आपने जो आपको कोई भी आपने मिट्टी यहाँ से निकाली, आपको डैम बनाना था, मिट्टी यहाँ पे एक्सकेवेट करी, डग करी, यहाँ से ट्रांसपोर्ट करी, जो भी आप काम कर रहे हो, it will be done by the hydraulic machine. आप हाइड्रोलिक मशीन का यूज करते हो। इसमें क्या होता है, आपको ये सोइल, ये आपने यहीं पे आपको निकाली, यहीं पे डग कर दी, राइट। तो जो आपको मटेरियल मिल रहा है वो आपको स्लरी, स्लरी मिलती है। इनकी स्लरी का मतलब क्या होता है, it's a mixture of the water and the soil. इसमें बहुत अच्छी मिक्सिंग होती है स्लरी में, तो आप स्लरी का यूज करके आप स्लरी को यहीं पे कर देते हो। तो इसमें आपने हाइड्रोलिक मशीन का यूज करा, इसलिए आपको हाइड्रोलिक डैम बोला जा रहा है। Just the material that are using for the transporting that is done by the hydraulic machines. और इसमें कोई कंपैक्शन नहीं देना होता, क्योंकि इसमें स्लरी यूज करते हैं तो उनकी प्रॉपर्ली उनके बीच में बॉन्ड स्ट्रेंथ बहुत ज्यादा होती है। तो मुझे कोई क-, क-, मतलब आपने, आपने मिट्टी यहाँ पे डाल दी तो आपको कंपैक्ट नहीं करना, ठीक है। रॉक फिल में क्या होता है, ये आपकी रॉक फिल जो मटेरियल होता है, लूज रॉक डैम, जो लूज रॉक होती है उनका बना होता है। और material are excavated transported by the earth moving machine such as truck and scraper. मतलब आपको क्या हुआ, यहाँ पे मिट्टी निकाली, रो-, रॉक आपकी चट्टानों से आपकी लूज रॉक मिली, उससे आपने पत्थर निकाले और पत्थरों को जो ट्रक वगैरह है या फिर, अ, स्क्रैपर वगैरह है, इसके थ्रू आपने एक जगह पे ट्रांसपोर्ट कर दिया, यहाँ पे डैम बनाना है। तो ये किसकी बनी हुई है, लूज रॉक की बनी हुई है, इसलिए उसको रॉक फिल डैम बोला, बोला जा रहा है, ठीक है। दूसरा, इसमें हमें कॉम्पैक्शन देना होता है। क्यों? हमें मैकेनिकल कॉम्पैक्शन, मतलब आपने यहाँ पे अगर पत्थर रख दिया उनके पीछे बॉन्डिंग इतनी अच्छी नहीं होती, क्योंकि यहाँ पे स्लरी था ऑलरेडी बॉन्डिंग अच्छी थी, इसलिए यहाँ पे हमें एक्स्ट्रा कॉम्पैक्शन देना होता है रॉक फिल डैम में। So basically it is done by the hydraulic machine, it is done by the, is use the loose rock that's known as this material excavated transported by the earth moving machine. इसमें हाइड्रोलिक मशीन से कर रहे हैं, इसमें अर्थ मूविंग मशीन से कर रहे हैं। अब इसके अंदर तीन होते हैं। होमोजीनियस डैम क्या होता है, देखो डैम ये रहा, आप कोई भी डैम देखोगे उसका ये होता है, ये उसका टॉप का पार्ट होता है, यहाँ पे वाटर लेवल होता है। अगर ये आपका एक ही मटेरियल का बना है, like if the dam is constructed only only one kind of the material, ये आपको होमोजीनियस होता है, same kind of the material. Material is impervious. Impervious क्या होता है, जो अपने अंदर से पानी को नहीं जाने देगा या मूवमेंट नहीं होने देगा। सपोज कोई मटेरियल है, आपका वाटर यहाँ पर आया तो ये यहीं पे स्टेगनेट हो जाएगा, it will not allow to pass the water. अगर पास कर देगा तो परवियस हो जाएगा। इम्परवियस मतलब नो पास। तो ये एक ही मटेरियल का बना होता है, that is impervious material homogeneous dam. तो ये आपकी सीपेज लाइन होती है, यहाँ पे हम ड्रेनेज देते हैं। यहाँ पे आपका ड्रेनेज हो गया, आपका जो भी वाटर आ रहा है सीपेज उसको हम ड्रेनेज देते हैं। ड्रेनेज में टू टाइप का होता है, हम आगे पढ़ेंगे। तो होमोजीनियस क्या है, same kind of the material का बना होता है, इम्परवियस। जोन टाइप में क्या होता है, हम दो मटेरियल देते हैं, हम आउटर लेयर पे परवियस दे रहे हैं और ये इनर लेयर पे इम्परवियस दे रहे हैं। ये आपका इम्परवियस लेयर का बना होता है, ये परवियस लेयर। इम्परवियस लेयर कौन सा होगा, जिसके थ्रू पानी नहीं जाएगा, लाइक पत्थर हो गए, क्ले हो गई। परवियस लेयर जिसके थ्रू पानी चला जाएगा, लाइक सैंड हो गई, ग्रेवल हो गया। तो आपने आउटर लेयर परवियस की दे दी, इम्परवियस की दे दी, इसलिए उसको जोन टाइप बोल रहे हैं। हमने दो जोन दे रखे हैं इसमें। होमोजीनियस मतलब एक जैसा, जोन मतलब दो जोन है, different kind of the material का बना होता है, ठीक है। नेक्स्ट आपका होता है डायफ्राम टाइप। डायफ्राम टाइप आपका होता है परवियस मटेरियल और डायफ्राम टाइप में क्या होता है, देखो तीन टाइप के टाइप, एक तो होमोजीनियस एक ही मटेरियल का था, फिर आपका आया था, अ, अ, कौन सा, जोन टाइप, जोन टाइप में क्या था, एक्स्ट्रा ये वाला परवियस था, ये वाला इम्परवियस था। डायफ्राम टाइप में क्या होता है, पूरा परवियस मटेरियल का बना होगा। यहाँ पे हम डाइफ एक इम्परवियस वॉल, एक इम्परवियस के आपके डायफ्राम प्रोवाइड करते हैं, डायफ्राम। आपको समझ में आ रहा है, मतलब इसमें क्या है, पूरा मटेरियल आपका इम्परवियस का है, एक ही टाइप का मटेरियल है। इसमें आपका दो लेयर में डिवाइड कर दिया, इम्परवियस और परवियस। बाहर वाली हमेशा परवियस रहती है, इसमें भी बाहर वाला परवियस रहेगी। इसमें सिर्फ छोटी सी हम एक डायफ्राम टाइप प्रोवाइड कर रहे हैं। यहाँ पर diaphragm impervious layer is provided at the middle to check the seepage, क्योंकि यहाँ पे वाटर आपके यहाँ से आ रहा था, यहाँ पे इस चेक को स्पीच करने के लिए यहाँ पे इम्परवियस टाइप कर दिया, अब सीपेज नहीं हो पाएगा यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पे सीपेज हो ही नहीं पाएगा, तो इसलिए आपको डायफ्राम। तो तीन टाइप के हो गए, होमोजीनियस, जोन और डायफ्राम। ये बहुत मेन है, बहुत बार पूछे जाते हैं, बहुत बार। अब अगर आपसे पूछे डिजाइन ऑफ अर्थ डैम करना है, देखो it's very difficult to remember all this formula. तो आप क्या क्या याद करो, एक तो टॉप विथ होती है, तो टॉप विथ निकालने के तीन फॉर्मूले हैं डिपेंडिंग अपॉन the height, ये आपकी हाइट ऑफ द डैम होती है, ठीक है। टॉप विथ आपका होता है यार H by five by three होगा, या ये फॉर्मूला यूज करोगे या ये फॉर्मूला यूज करोगे, डिपेंडिंग अपॉन द हाइट। अगर आपकी बहुत ही कम हाइट है तो ये, अगर हाइट जो है तीस मीटर से कम है और तीस मीटर से ज्यादा है तो आपको ये विथ करोगे, और मिनिमम जो टॉप विथ है वो सिक्स मीटर होनी चाहिए। तो आप ये विथ का एक फॉर्मूला याद करके आ सकते हो, H by five plus three, ठीक है। फिर आपका फ्री बोर्ड आता है। फ्री बोर्ड क्या होता है, ये आपकी टॉप विथ है, आपने वाटर यहाँ पे स्टोर करा, the difference between the, the water level that is store behind the dam and the top width is known as a free board. अब ये फ्री बोर्ड भी आपका दो टाइप का होता है, एक नॉर्मल फ्री बोर्ड, एक minimum free board. Minimum free board क्या होगा, अगर आपको मैक्सिमम वाटर लेवल से निकालोगे, सपोज करो मैक्सिमम वाटर लेवल से आप निकाल रहे हो तो आपका मिनिमम होगा। नॉर्मल मतलब नॉर्मल कंडीशन में जो आपका वाटर लेवल की एवरेज आपने डेप्थ ली है और एवरेज टॉप विथ का डिफरेंस है वो आपका नॉर्मल आ जाएगा, ठीक है। तो ये फ्री बोर्ड रहा। फ्री बोर्ड आपका यूज कराया था ओवरटॉपिंग के लिए। देखो अगर आपने फ्री बोर्ड नहीं दोगे, सपोज करो आपका वाटर आपका स्टोर हो रहा है, अगर आपने आपका, अगर आपने ये यहीं तक वाटर स्टोर कर लिया पूरा, आप समझ रहे हो, लेकिन जिस दिन आपका एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ वाटर आएगा तो उसको पूरा ओवरटॉप कर देगा इसको, आप समझ पा रहे हो। सपोज करो ये मेरा, मैं यहाँ तक वाटर स्टोर कर सकता हूँ इसकी हाइट तक, लेकिन मैं यहीं तक स्टोर करूंगा, क्यों, मैं कुछ फ्री बोर्ड दूंगा। Free board is use to protect against the overtopping. Overtopping का मतलब पूरा पलट जाएगा वो। आपको क्या क्या टॉप विथ डिजाइन करनी है, फ्री बोर्ड डिजाइन करना है, फिर आपको केसिंग, केसिंग कैसे करनी है, स्टेबिलिटी होनी चाहिए, केसिंग मतलब कैसे आप आउटर लेयर है। फिर आपकी इंपरवियस कोर, जो इंपरवियस कोर होती है उसको, इंपरवियस कोर जो होती है आपकी ऐसे बनती है, तो एक लेयर बना दो, फिर इसमें दो लेयर बना दो, तीन लेयर बना दो, ऐसे करके इंपरवियस लेयर बनती है। कट ऑफ ट्रेंच आपका होता है reduce the loss of water के लिए। फिर आपका जो ड्रेनेज है, सपोज करो आपने डैम बनाया, यहाँ से आपका वाटर सीपेज हो गया होता है, seepage is the movement of the water, यहाँ पे आपको ड्रेनेज देना होता है। तो ड्रेनेज आपका टू टाइप का हो सकता है, एक आपका होता है चिमनी ड्रेनेज, एक आपका होता है टो ड्रेनेज। टो ड्रेनेज क्या होता है, आपका ये ड्रेनेज आपने कोने पे ही यहाँ पे ड्रेनेज दे रही है, आपका टो ड्रेनेज है। चिमनी ड्रेनेज क्या है, आपका यहीं से वाटर निकाल ले रहे हो पहले ही, ये आपका चिमनी ड्रेनेज है।
तो आप बोल सकते हो ड्रेनेज सिस्टम आप डिजाइन कर रहे हो, टॉप विथ फ्री बोर्ड का केसिंग, ये सब, ठीक है। इस तरीके से आपका ये एम्बैंकमेंट हो गया। क्वेश्चन देखते हैं अब। Write out the method of the computing of the earthwork. Earthwork निकालने कौन कौन से मेथड थे आपका? End area method, prismoidal method और फोर पॉइंट मेथड। ये था four point method. End area में क्या था? A one plus A two by two into L. याद करो एवरेज एरिया आपने यहाँ से निकाला था, एवरेज एरिया इंटू एल होता है। एवरेज एरिया दो करोगे तो A one plus A two हो जाएगा। यहाँ पे एवरेज एरिया करोगे तो देखो ए वन है, A two plus A three, लेकिन बीच वाले को चार वेटेज दे रहा हूँ, तो एक प्लस चार प्लस पांच ये छह divide by into L. Four point में कैसे निकालोगे? VC cut off cut volume निकालोगे कैसे? L square by four sigma C, पढ़ लेना फॉर्मूला, सिग्मा सी स्क्वायर है शायद, sigma C plus sigma F. फिर ऐसी वी एफ निकालोगे विल का, ये आपके चार मेथड थे ऐसे करके, है ना। Also write out different machine equipment Land Grading के लिए स्क्रैपर यूज करते हैं, बुलडोजर यूज करते हैं, लेवलर्स यूज करते हैं, वुडन प्लैंक यूज करते हैं, वुडन प्लैंक, ये सब आपके जो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं ना, आपको नोट से मिल जाएंगे। Explain in the brief different method of the calculating earth and the soil volume, वही आपका आगे end area method, prismoidal method और आपका फोर पॉइंट मेथड, ये आपके मेथड रहेंगे। अगर आप सेक्शन मेथड, एवरेज मेथड के नाम लिख सकते हो तो वो भी लिख देना, जो मैंने बताया था सिविल इंजीनियरिंग में यूज होते हैं स्क्वायर मेथड, तो आपको ये तो लिखना ही है तीनों। Determine the volume of the earthwork. देखो आप अब एक क्वेश्चन करते हैं तो क्वेश्चन से क्या होगा, आपकी चीजें जो है और आसान से क्लियर हो जाएंगी आसानी से, है ना। वॉल्यूम ऑफ द अर्थवर्क निकालते हैं इसमें, ठीक है। Design the volume of the earthwork, हमें determine the volume of the earthwork निकालना है। बॉटम लेंथ गिवन है, कोई भी ऐसे स्ट्रक्चर है, अगर आपने फार्म पॉन्ड का क्वेश्चन कर रखा है तो वैसा ही क्वेश्चन है, फार्म जैसा ही, ज्यादा इसमें कुछ है नहीं। बॉटम विड्थ कितनी है? बारह मीटर है ये। बॉटम लेंथ कितनी है? बीस मीटर है, दैट इज योर बीस मीटर, राइट। अब आपको देख रहे हो, आपको गिवन है side slope two ratio one, depth three metre, मतलब आप देख रहे हो आपका ये फिगर कुछ ऐसा बन रहा होगा, ये आपकी दोनों चीजें वेरी हो रही हैं इस साइड, ये दैट इज दिस, ये भी आपका वेरी कर रहा है और ये भी आपका वेरी कर रहा है। मैं आपको ये जो डॉट लाइन है आप इसको हवा में इमेजिन करो थ्री डी में, तो बहुत ही ईजी चीजें है, ज्यादा कोई डिफिकल्टी है नहीं। तो अगर देखो ये बीस और बारह है, ये आपका बॉटम का एरिया है, ये बीस और बारह, राइट। तो मुझे अगर ये टॉप की लेंथ निकालनी है तो कैसे निकालोगे टॉप की लेंथ? ये बीस plus this length, this plus this होगा, राइट। जरा ध्यान से देखना, ये लेंथ कितनी होगी, डेप्थ कितनी गिवन है? तीन मीटर, सर ये तीन मीटर है। और ये हॉरिजॉन्टल रेशियो वन का क्या रेशियो है? अ, टू रेशियो वन। इसका मतलब क्या है कि अगर आपका वर्टिकल वन है तो हॉरिजॉन्टल दो होगा, वर्टिकल है कितना, डेप्थ कितनी है, तीन है, तो ये छह होगा। तो ये अगर आपकी वन है लाइट, ये कितनी है आपकी तीन है, तो ये छह होगी, तो ये भी छह होगी। तो टॉप लेंथ कितनी आ जाएगी, बीस प्लस छह इंटू छह, right, this six plus six. आपको समझ में आ रहा है ना? तो मैं इसके चारों ओर ये बना दे रहा हूँ, इसका टॉप वाला व्यू, ये टॉप वाला व्यू है। अगर आप टॉप से देखोगे तो ये आपका आएगा बीस प्लस छह, दैट इज बत्तीस। ऐसी अगर आप ये देखोगे तो ये भी आपकी तीन है, तो ये भी छह होगा, राइट, तो ये भी छह होगा, तो ये कितना हो जाएगा बारह प्लस छह प्लस छह, बहुत ही आसान है, इसमें ऐसा कुछ नहीं है, चौबीस। अब ये तो आपने लिया है फर्स्ट वाला और लास्ट वाला, आपने सिर्फ टू प्रोफाइल लिए है, तो पहला हम एंड एरिया मेथड से करते हैं, सपोज करो, तो वो क्या होता है, ए वन आप सर नीचे का एरिया निकालो, टॉप का एरिया निकालो, दोनों का एवरेज करो और जो एवरेज डेप्थ है उससे मल्टीप्लाई कर दो, या एल से मल्टीप्लाई कर दो। तो ए वन क्या हो जाएगा बीस इंटू बारह, तो ए वन आपका हो जाएगा बीस इंटू बारह, डेट is दो सौ चालीस मीटर स्क्वायर। ए टू आपका क्या हो जाएगा चौबीस इंटू बत्तीस, चौबीस इंटू बत्तीस करोगे तो वो आपका आएगा seven sixty eight. If you take the average two forty plus seven sixty eight by two और एवरेज डेप्थ, एवरेज डेप्थ आपकी कितनी आएगी तीन, ये रही, क्योंकि आपको यही तो आपने क्या करा, आपने क्या करा, एक इसका एवरेज लिया ए वन ए टू, इन दोनों का एवरेज और डेप्थ से मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये आपका आएगा one five one two metre cube. मतलब you have calculated the volume of the earthwork based, based on the end area method. ये आपका एंड एरिया मेथड था। इसी को अगर मैं प्रिज्मोइडल से करता तो प्रिज्मोइडल में क्या होता है, A one plus four A M plus A two divide by six into depth, ये रहा। अब वहां पे एक मिडिल पोर्शन भी लोगे, ये मिडिल वाला बीच वाला पोर्शन, ये वाला बीच वाला पोर्शन भी आप लोगे। तो अगर मैं बीच वाला पोर्शन, अब हम इससे करते हैं मिडिल से, सर ये आया था आपका बीस, इसलिए तो बहुत ही आसान है, मतलब ये तो बारह और ये बीस। जनरली आपका प्रिज्मोइडल मोर एक्यूरेट देता है। जो टॉप वाली आपकी लेयर थी ये वाली, सर ये वाली आपकी आई थी चौबीस और ये बत्तीस। अब आपने दो प्रोफाइल ले ली, एक आपको मिडिल में लेनी है, यहाँ पर मिडिल में, मिडिल में। अब इसकी लेंथ कितनी होगी, देखो ये आपकी टोटल छह थी ये, तो ये तीन होगा, ये भी तीन होगा, तो बारह प्लस तीन प्लस तीन कितना हो जाएगा, ये अठारह। ऐसी ये कितना हो जाएगा बीस, ये भी तीन हो जाएगा, ये भी तीन हो जाएगा, क्योंकि ये आपकी टोटल तीन है, ये वाली यहां से लेकर यहां तक, और ये इसका टू टाइम्स है, ये आपका छह है, तो ये भी तीन होगा, ये भी तीन होगा, तो बीस प्लस तीन प्लस तीन यानी ये छब्बीस हो गया है। तो आपको तीन और ये निकालना है, बॉटम का एरिया निकालोगे तो क्या हो जाएगा बारह इंटू बीस, इसको ए वन से दिखा दो, जिससे मर्जी दिखा दो, दो सौ चालीस। मिडिल का एरिया निकालना है ए एम, तो आपको हो जाएगा अठारह इंटू छब्बीस, that is four sixty eight आएगा। आपको लास्ट के एरिया निकालना है ए थ्री, जो आपका चौबीस इंटू बत्तीस था, तो वो आपका आएगा seven sixty eight. Now you are having this A M A three, तो आपका फॉर्मूला क्या है, A one four A M plus A three. इसी को हम बाई सिक्स इंटू डी, यही हम फार्म पॉइंट में करते हैं तो उनको ए बी सी से दिखा देते हैं, सेम है उसमें भी। तो आपको आ जाएगा दो सौ चालीस plus four into four sixty eight plus seven sixty eight divide by six, और जो डेप्थ है वो है आपकी कितनी, तीन metre into three. If you solve it, it's a one four four zero metre cube. तो यहाँ पर कितना आ गया one four four zero metre cube by the prismoidal. End area से करोगे तो आएगा one five one two. The prismoidal is more accurate, right. Next, describe with the help of the suitable diagram the kite of the earthen embankment. अब आपको डायग्राम बनाना तो चलो होमोजीनियस का बनाओ। होमोजीनियस अर्थन एम्बैंकमेंट आपके कौन कौन से होते हैं, दो टाइप के। एक तो आपका रहेगा Hydraulic dam, that is hydraulic, एक आपका रॉक फिल रहेगा। रॉक फिल में क्या होता है, इसमें हाइड्रोलिक मशीन के द्वारा लाया जाता है, इसमें स्लरी होता है, कोई कंपैक्शन नहीं देना होता। रॉक फिल में you will have to use the loose rock and you will use the earth moving machine such as a tractor for transporting the material, and इसमें आपको कंपैक्शन देना पड़ेगा एक्स्ट्रा। अगर आप होमोजीनियस टाइप डायग्राम बनाओगे तो एक ही मटेरियल का बनाओगे, that is impervious. आपकी ये सीपेज लाइन हो जाएगी, यहाँ पे आप ड्रेनेज दे दोगे ऐसे करके, तो ये आपका होमोजीनियस हो गया। अगर आप जाओगे डायफ्राम टाइप में या फिर अलग, अ, जोन टाइप में, तो जोन टाइप में आपकी दो लेयर होती है, बाहर वाली परवियस और ये वाली इम्परवियस, ये आपका जोन टाइप हो गया। और अगर आप जाओगे किसमें, अ, आपका डायफ्राम टाइप में, तो पूरा परवियस का बना है, यहाँ पे हमें डायफ्राम टाइप की वॉल प्रोवाइड करते हैं। तो यहाँ पे आप हर किसी में डैम बनाओ ऐसे करके, ये यहाँ पे ड्रेनेज सिस्टम में दिखाओ एक, और आपका डायग्राम बन जाएँगे। ना आगे, आगे बढ़ते हैं। Use the net sketch, compare simple and the diaphragm. आपको आगे तो सिंपल मतलब homogeneous, the diaphragm type of the embankment. अब आपका जो होमोजीनियस होता है आपका एक ही मटेरियल का बना होता है, ये रहा, ये होमोजीनियस का, ये आपकी सीपेज लाइन हो गई। अ, डायफ्राम टाइप में क्या होगा आपका, ये यहाँ पे आपको डायफ्राम वॉल दोगे ऐसे करके, diaphragm wall to check the seepage, क्योंकि आपका सीपेज नहीं होगा, यहाँ पे सीपेज लाइन मत दिखाना। ये आपका परवियस का बना होता है, ये इम्परवियस, इम्परवियस मतलब क्ले या स्टोन, इम्परवियस मतलब जिसे पानी नहीं आने देगा। ये आपका depth of the water stored हो गई यहाँ पर, यहाँ पे ड्रेनेज दिखा दो, ये यहाँ पे फिल्ट्रेशन भी दिखा सकते हो, ये फिल्टर वगैरह, तो आपका ये बन जाएगा। For calculating the earthwork in the land grading discuss the four point method. Four point method में क्या था आपका, सपोज करो ये आपका कोई एरिया है जिसको आपको कट या फिल निकालना है, तो आप पहले इसको ग्रिड में डिवाइड कर दो, ग्रिड में कर दोगे ये। अब सिंगल ग्रिड की आप, अ, ग्रिड वन की बनाओ, ऐसे अगर ग्रिड की आपको टेबल बनानी पड़ेगी, ग्रिड वन टू, देख रहे हो, सपोज, सपोज करो दस ग्रिड आ रहे हैं यहाँ पे, ऐसे आपके सौ बनेंगे, तीन चार, हर ग्रिड का आपको ग्रिड, अब एक ग्रिड में चार पॉइंट होते हैं, मैं एक ग्रिड का बता रहा हूँ, तो एक ग्रिड का आपको वॉल्यूम ऑफ the cut निकालना पड़ेगा। पहले आप निकालो सिग्मा सी इस ग्रिड का पूरा, सिग्मा सी कैसे निकाल लोगे, कट आपको यहाँ पे निकालना है। कट और फिल का फॉर्मूला क्या होता है, height of centroid of the grid minus height of the given point, right. तो यहाँ से कट और फिल मिल जाएगा, माइनस में आया तो कट है, प्लस में आया तो फिल है, तो कट फिल मिल जाएगा। Sigma C is the summation of the cut of all four points, L sigma और F is the summation of the cut of all four points. तो आप सिग्मा सी की टेबल बनाओ, यहाँ पे सिग्मा एफ की टेबल बनाओ, ये सिग्मा सी सिग्मा एफ मिल जाएगा। फिर आप बनाओ वीसी, वीसी आपका क्या था, L square by four, because we are taking the square grid, तो L is the distance between this, right, point to point. तो सिग्मा सी का square divide by sigma C plus sigma F, check कर लेना फॉर्मूला, बस जो मैंने स्टार्टिंग में बताया था उससे मुझे थोड़ा याद नहीं रहते है ना। तो ये सिग्मा सी वॉल्यूम ऑफ कट निकाल लो, वॉल्यूम ऑफ फिल निकाल लो हर ग्रिड के लिए। तो आप ऐसा हर ग्रिड के लिए करोगे, आप सेकंड ग्रिड में आओगे फिर इन चार पॉइंटों का कट और फिल ऐड करोगे, फिर इन चार पॉइंटों करोगे, तो इस तरीके से आपको ग्रिड बेसिस पे एनालिसिस हो रही है। अगला, what are the recommended cut fill ratio, ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। फाइन टेक्सचर कितना होता है, कोर्स टेक्सचर को आपको ये नोट से मिल जाएगा।
What is the purpose of the calculating the Land Grading? देखो Land Grading क्या है, Land Grading का पर्पस क्या है? Basically we want to like make the soil for the, uh, proper irrigation रहे, प्रॉपर सॉइल कंट्रोल रहे, प्रॉपर ड्रेनेज रहे। तो आपके Land Grading में क्या होगा, बेटर क्रॉप यील्ड मिलेगा। तो Land Grading क्या होता है, स्मूथनिंग ऑफ द लैंड। आप टोपोग्राफी जो अनडुलेटेड टोपोग्राफी है उसे कंट्रोल कर रहे हो। मेथड कौन कौन से होते हैं आपका? प्लेन मेथड, प्लेन, फिर आपका प्रोफाइल मेथड होता है, फिर आपका प्लेन इंस्पेक्शन मेथड होता है, फिर आपका कंटूर एडजस्टमेंट मेथड होता है। चार मेथड आपके होते हैं, कंटूर एडजस्टमेंट, प्लेन और प्लेन प्रोफाइल और ये सब। Next, classify the land use capability depending upon the slope. मैंने बताया था first, second, third, fourth, fifth, six, seventh और एट्थ। ये तो आपका स्लोप के या आपका कल्टीवेशन के लिए यूज होगा, नोट कल्टीवेशन के लिए होगा। स्लोप कैसे याद करोगे? जीरो टू वन ये फ्लैट लैंड होता है, ये वन से थ्री, ये थ्री टू फाइव और ये फाइव टू टेन। अब ये पंद्रह से स्टार्ट होता है, पंद्रह से पच्चीस, पच्चीस, दस दस को पहले याद कर लो, पैंतीस से पचपन, ये पैंतीस से पचास, पचास से हमें खत्म करना है, ठीक है, पचास से मुझे खत्म करना है, राइट, हाँ, क्योंकि यहाँ पचास ही रहेगा, पंद्रह से स्टार्ट होता है, पचास से खत्म होता है, पैंतीस से पचास, ग्रेटर पचास, इसको ये तैंतीस कर लेना लास्ट में, याद करने का तरीका है। तो ये स्लोप परसेंटेज के हिसाब से आपने वेरिएशन कर दिया। List out of soil conservation method, अब आपको पता है ये आपका, अ, मतलब इंटेंसिव कल्टीवेशन होता है, यहाँ पे बहुत ज्यादा कल्टीवेशन, मतलब क्रॉप के लिए बहुत अच्छा है, ये फेयरली गुड लैंड है, ये आपका थोड़ा गुड है, ये आपका मॉडरेटली गुड है। तो ऐसे करके करके इनकी जो कल्टीवेशन है वो आपका डिक्रीजिंग ऑर्डर में रहेगा। तो यहाँ पे आप एग्रोनॉमिकल प्रैक्टिस करते हो, यहाँ पे आप इंजीनियरिंग बंडिंग टेरेसिंग देना स्टार्ट करोगे, यहाँ पे आप जो है लाइक कि, अ, बंडिंग टेरेसिंग और भी देना स्टार्ट करोगे, यहाँ पे बंडिंग टेरेसिंग और जो गली इरोजन होता है स्पिलवे वगैरह वो देना स्टार्ट करोगे। फिफ्थ सिक्स सेवन एट ये आपके फॉरेस्ट्री वाइल्ड लाइफ वगैरह के लिए होते हैं। जो मेजर आप लेते हो, चार मेजर आप कंट्रोल करते हो। एक तो इरोजन, आप अगर इरोजन कंट्रोल कर लो, आप अगर अच्छा इरिगेशन दो, ड्रेनेज कंट्रोल कर लो, Land Grading, तो ये भी आपको लिखने हैं इसी आंसर में। Describe the construction features of the different type of the earthen dams for the, वही अर्थन डैम आपके वही होते हैं, दो टाइप के होते हैं, रॉकफिल डैम और hydraulic dam, rockfill and hydraulic. फिर रॉकफिल के अंदर तीन आते हैं आपके, कौन कौन से आते हैं बताओ? होमोजीनियस, जोन टाइप और डायफ्राम टाइप। तो ये पूरा एक्सप्लेन कर सकते हो। Different their functional design parameter, top width का फॉर्मूला लिख दो, H by three plus five जो भी आपका आया था, ये टॉप विथ का formula, top width minimum six metre होनी चाहिए। फिर फ्री बोर्ड का डिजाइन लिखो, फ्री बोर्ड आपकी टू टाइप की होती है, नॉमिनल और मिनिमम। फिर आपको दूसरा जो, अ, कोर डिजाइन करनी होती है, cut off trench, drainage system, जो मैंने लास्ट में डिजाइन बताया था, थोड़ा थोड़ा वो स्टेप्स लिख दो, क्योंकि बहुत ज्यादा नंबर का नहीं है, बहुत ज्यादा मत डिस्क्राइब करना, ठीक है। तो आपके इसमें इतने क्वेश्चन थे, थैंक यू वेरी मच।